दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल अमन व्लॉक्स में तो दोस्तो अभी सुवे के 10 बज रहे हैं और मैं टहले के लिए निकला हुआ था खाना वाना खाके तो मैं अपने बगल के गाउं में आया हुआ हूँ हमारे दोस्त के गाउं है बगल में वहीं पर आया हुआ हूँ है तो मेरा दोस्ते ही बैठा हुआ है आए दोस्तो आप लोग कैसे हैं हम जानते हैं सब लोग खीक होगी दोस्तो देखो आप लोग पूझ रहा है कमण करके जरूरू उता दीजिएगा आप लोग इनका नाम है सब्सक्राइब इसे इनको सब गाउं में बिदायक बि सब्सक्राइब दोस्तों है तो आप लोग क्या महोल है दोस्तों हम जिस बगीचम आए हुए है इस टाइम पर वह बगीचा बहुत बड़ा है आप लोग देख रहे हैं कितनी बड़ी फील्ड है लेकिन इसमें साथ आठाम के पेड़ने खाली आप लोग देख सकते हैं मेरा दोस्ते ही जड़ पर बैठा हुआ है आमके और यहीं कुछ बगल में वहाँ पर जो आप लोग देख रहे हैं वहाई कुछ खाली स्थान है वहाँ पर कुछ जो जानवर और कोई मर जाता है तोहीं पर ले आकि उसको दफन कर देते हैं गाव में और दोस्तों मैं इसी साइक के लभी तक मेरे पास है तो मुझे बहुत इसको चलाने बहुत अच्छा भी लगता है कि दोस्तों मैं भी पेड़ के जड़ पर बैठ चुका यहां और मेरा दोस्त बगल में बैठा हुआ है तो मुझको यहीं पर कहा है यह बुलाया से पूछते हैं कहें बुलाई यह बता यहां का मौसम बहुत अच्छा था का मलाक चार है ओ और हम लोग यहां पर अकेलने में इसी लिए यहां बुलाया तो दोस्तो मैं पहले भी बहुत बार आ चुका हूं लेकिन अभी इस टाइम पे बहुत दिन बाद आया हूं अपकी बार तो यहां का मौसम काफी अच्छा है और लेकिन अभी थोड़ा दूप निकल चुका है तो हां तो हलकी-हलकी गर्मी लग रही है और बगल में आप लोग हमारे पीछे देखेंगे वहां फुglich देख रहे हैं तो वहां कितना सारा गलय करती किया और पीछे आप लोग दिखा देते हैं पैसे दोस्तों ने बाध करते हैं और मीद्हें सारे जह टोने कि गई है को गन्यां कि इधर भी है और उधर भी आप देख रहे हैं और बगन में भी एर सारा खेती की गई है और हाँ कुछ फसल लगाई गई है धान की क्योंतिफे देख रहे हैं कितना धे डह सारा हराहा यहां पर घास उगी हुई है तो जो लोग गाव में भैस पाले हुए हैं वो दो बज़े तीन बज़े दोपहर के बाद में लाते हैं अपना चराते हैं इसको चारा के लाते हैं भैस को यहां पर पूरा हरी भरी फील्ड है अभी बरसात हुआ था तो डेर सारी घास उगी हुई है यहां पर तो दोस्तों आज का ब कर दोस्तों आज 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 कर दोस्तों